कला, संगीत, शिक्षा और सामाजिक सरोकार से जुड़े हुए वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएँ।
बचपन में जब मैं क्लासरूम में था तो मैं अपने मित्रों से कहता था कि बारिश इसलिए नहीं हो रही है कि वृक्ष काटे जा रहे हैं। तो हमारा एक मित्र कहता था कि अरे कहाँ बारिश नहीं हो रही, बाढ़ तक आ रही है। दरअसल होता क्या है कि बाढ़ इसलिए नहीं आती है कि बारिश बहुत ज़्यादा होती है। बाढ़ इसलिए आती है कि जो बारिश का पानी होता है उसको हम सहेजना भूल गए। हमारे आसपास कच्ची ज़मीन हुआ करती थी, बहुत सारे तालाब हुआ करते थे, तो उन गड्ढों में, उन तालाबों में पानी भर जाता था। अब वो सब पाट दिए गए, सड़कें बन गई हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बन गई हैं, ज़मीन को पानी सोखने को अब मिलता नहीं है, तो वो एक जल जल प्रलय बन जाता है। गंगा यमुना के उद्गम स्थान पर जैसे ही बारिश होती है, नदियों के आसपास जो गांव है, इतना हो हल्ला होता है, घर तक पानी घुस जाता है। लेकिन जैसे ही बारिश खत्म होती है तो लोग एक एक बूंद के लिए तरसने लगते हैं। हमारे देश के लोक जीवन, अर्थव्यवस्था, पर्व त्यौहार सब बरसात या मानसून के मिजाज पर निर्भर रहते हैं। जो शहर महानगर पूरे लाल पूरे साल भर वायु प्रदूषण के हलकान में रहते हैं, जब बारिश होती तो लगता है कि कुछ मौसम साफ हुआ है, कुछ प्रदूषण से निजात मिली है। हम अपनी ज़रूरतों का कुछ लीटर पानी घटाने को तो राज़ी हैं, पर मानसून से मिले जल को संरक्षित करने के लिए मार्ग में खुद ही रोड़े अटकाते हैं। हम बहुत अच्छा मकान बनवाते हैं, लेकिन वाटर हार्वेस्टिंग की कोई व्यवस्था नहीं करते हैं। उत्तर प्रदेश में गंगा यमुना या उसकी सखी सहेलियों को जहाँ भी बांधने का प्रयास हुआ, वहाँ जल प्रलय हुआ। और गुजरात का उदाहरण सामने है कि नर्मदा के बांधने से हर शहर की आधुनिकता पर पानी फिर गया, बाढ़ आ गई है। हमारी नदियाँ उथली हैं और कभी अतिक्रमण, कभी सुंदरता तो कभी रिवर फ्रंट के नाम पर उन्हें जो सकरा कर दिया गया। नदियों का अतिरिक्त पानी सहेजने वाले तालाब, बावली, कुएँ नदारद कर दिए गए। फिर पानी सहेजने व उसके बहुउद्देशीय इस्तेमाल के लिए बनाए गए बांध अरबों की लागत और दशकों के समय के बाद थोड़ी सी बरसात को समेट नहीं पा रहे हैं। पहाड़, पेड़ और धरती को सामंजस्य के साथ खुला छोड़ा जाए तो इंसान के लिए ज़रूरी स्थान ज़रूरी साल भर के पानी को भूमि अपने गर्भ में ही सहेज सकती है। असल में हम मानसून के मिजाज, बदलते मौसम में बदलती बरसात और बरसात के जल को सहेज कर रखने के प्राकृतिक खजानों की रक्षा के प्रति ना गंभीर हैं और ना ही कुछ नया सीखना चाहते हैं। पूरा जल तंत्र महज भूजल पर टिका है, जबकि ये सर्वविदित तथ्य है कि भूजल पेयजल का सुरक्षित साधन नहीं है। हर घर तक नल से जल पहुंचाने की योजना का सफल क्रियान्वयन केवल मानसून को सम्मान देने से ही संभव होगा, क्योंकि ज़मीन के अंदर भी जो पानी है वो प्रदूषित हो चुका है। कहीं हार्ड वाटर है, कहीं डार्क जोन है। कहीं पानी पीने लायक है नहीं है तो कहीं पानी नहाने लायक तक नहीं है। मानसून केवल भूगोल या मौसम विज्ञान नहीं है, इससे इंजीनियरिंग, ड्रेनेज, साफ सफाई और कृषि सहित बहुत कुछ जुड़ा है। तो मानसून प्रबंधन का गहन अध्ययन हमारे स्कूल से लेकर इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम में भी होना चाहिए। और हमको सीखना ये है कि जो बारिश का जल है उसको हम सहेज कैसे सकते हो, वो बर्बाद ना जाए, उसके लिए हम कौन सी तकनीकी का प्रयोग कर सकते हैं। तो जल बचाएं और जीवन बचाएं और ये संदेश घर घर पहुंचाएं।